Top 5 Best Screen Recording for Your Laptop या फिर Your PC Basically आज किस वीडियो में हम बात जानीज ये करने वाले है कि वो कौन कौन से सॉफ्टर हैं जिनके जरीए आप अपने लैप्टप की स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हैं जिन में आपको शायद ये मसला ना आए कि वो 32 बिट का है या आपके विंडो 64 बिट की है आपके विंडो अगर 64 बिट की है तो वो 32 बिट के है साथ में आपको resolution का मसला भी ना आए कि उसमें जो highest resolution है वो 720 कि है मतलब ये तमाम के तमाम question का answer आपको इस वीडियो में मिलने माला है तो हम फिर करते हैं आज की इस वीडियो को शुरू बिसमिल्लाराह्मान ररहीम असलाम अलेकुम अर्वर्वन माइनम इस एच्छामरुग अच्छ टेकनिकल एक्सपर्ट मैं चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे ताके मैं आपको डिटेल से बता सकूँ किस तरह आपने इनको डॉलोड करना है, किस तरह आपने इस्तमाल करना है क्या रेजरुशन का सीन स्नेर्यो है और किस तरह आप अपनी फाइल को इंपोर्ट कर सकते हैं असानी के साथ तो चलिए फिर लैपटॉप की स्क्रीन पे सबसे पहले हमारे पास अवेलेबल है OBS Studio अच्छा ये सबसे फेवरेट और मोस्ट यूज होने वाला सौफ़फेर है ये आपको विंडो के लिए, मैक बुक के लिए और लिनिक्स ये तीनों के लिए ये आपको अवेलेबल होगा उसके बाद आपके वर्जिन के हिसाब से कि आपको कौन सा डॉलोड करना है आपने सिर्फ अपनी जो है वो विंडो जो भी आप पुछाए या आपने इसके टैप करना है और ये आटमेटिक डॉलोड हो जाएगा और कुछ इस तरह के इंटरफेस या डैश्पूट आप बोल सकते हैं आपको OBS Studio को देखने का मिलेगा ठीक है अब ये जो व्यूडियो रिकॉर्ड करके मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ आप इसकी क्वालिटी भी देख सकते हैं ये मैं शूट कर रहा हूँ तकरीबन 720 के राउंड बॉर्ड और ये इस वकट OBS Studio में ही रिकॉर्ड की जा रही है ठीक है I hope कि आपको इसकी जो है वो गूड लुगिंग या इसके पिक्जल्स आपको अच्छे लगी होगे OBS Studio के मैं आपको recommendation भी यही करूँगा iOS और Android और उसके बाद Chromebook यह आपको available होगा इन तमाम के तमाम में उसके बाद education और यह तमाम के तमाम पर्पस और उसके बाद इनकी जो वर्थ यह तमाम के तमाम चीज़ें इन्होंने अपनी साइट पर शेयर की हुई है ठीक है उसके बाद आता है Share X अब इसको डॉनलोड आप इसली कर सकते हैं ठीक है इसको जो है वो आप यूज कर सकते हैं अपनी Macbook उसके बाद आप Linux में इसको सौरी नहीं यूज कर सकते हैं इसके बाद आप इसको Android में असानी के साथ और अपने PC में असानी के साथ जो है वो यूज कर सकते हैं उसके तमाम के तमाम में इसके जो है वो फीचर अनूंस किये हैं कि आप इसमें क्या क्यों कुछ कर सकते हैं, कौन-कौन से चीज़ें और कौन-कौन से फसीलिटीज ये शियर एक्स आपको परवाइड कर रहा है, ठीक है जी, अब नेक्स हम बात करते हैं, तो ये हमारे पास आइस बार के नाम से सकते हैं, फ्री ओफ कोस्ट है, विंडो के लिए भी और मैक के लिए भी, अब थोड़ा सा डवास जाएंगे, तो उसके लिए फिर आपको पे करना पड़ेगा, बिसलिक हम पे करने वाले नहीं हैं, इन तमाम के तमाम सॉफ्टवेर्स को, ठीक है, अब जो नेक्स हमारे पा सकते हैं, विंडो एट में, उसके बाद मैक बुक में, उसके बाद ये तमाम के तमाम वर्जेन नहीं लेकिए, अच्छा, उसके बाद में चीज़ अगर आप VLC यूज़ करें, तो VLC में भी आपकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग होती है, मेथड़ आपको गूगल बता रहा है, कि आपने ये तमाम के तमाम स्टेप्स को फालो करना है, और उसके बाद आप अपने VLC जो हर एक जो हो लैपटॉप में अवेलेबल होता है, पीसी में अवेलेबल होता है, आप उसके दिरी अपनी विंडो को रिकॉर्ड कर सकें, अच्छा, अगर आप मेरा परसनल पॉइं इन तमाम के तमाम अप्लिकेशन में लेते हैं, तो मैं आपको highly recommendation OBS Studio ही करूँगा, क्योंकि ये most of favorite and most of expensive, जानी जियत की आच की वीडियो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को समझ जरूर आई होगी, अगर आपको समझ नहीं है, तो मैं फिर आपको कहता हूँ कि आप दु और अगर आपने अभी तक इस चल्म को सब्सक्राइब नहीं किया, तो जानी इस आप इस चल्म को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, यहां तक फिर हमारा साथ देने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, इंशाला में ने नेक्स रीडियो में नेक्स रपिक एत आप रखे अपना बहुत जएदा ख्याल और चाम को रखे अपनी दौम बे याद, अल्लाह हाफीज